Hello traders and welcome to the studio. Members, day time frame पर आज एक चीज़ हम लोग डिस्कशन करेंगे। जब हम लोग प्राइस को रीड करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट कैंडल की ज़रूरत पड़ती है, जो कि याद होगा हम आपसे अक्सर डिस्कस किया करते हैं कि आज ये हमारी डे की इंपॉर्टेंट कैंडल है और अगर यहाँ से हम प्राइस को रीड करेंगे तो किस तरह से आगे हम अपनी रीडिंग को और सर्वाइव कर पाएंगे और आगे की तरफ ले जा पाएंगे। तो आज उसी एक कैंडल के ऊपर डिस्कशन करेंगे। जितनी भी इंपॉर्टेंट कैंडल्स होती हैं उसमें से एक कैंडल हम आपको बताएंगे। देखिए डे टाइम फ्रेम पर जैसे जाते हैं, डे टाइम फ्रेम पर अभी उस कैंडल के ऊपर डिस्कशन नहीं करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखिए, एक अगर हम मार्किंग करें तो बड़ी सी एक हमारी ब्लैक वाली कैंडल है, जैसे कि एक तो ये मेरा सपोर्ट एरिया हो गया, सेकंड इस ब्लैक वाली कैंडल का लो पॉइंट, ये रेजिस्टेंस एरियाज हैं देखिए, और इसके बाद में ये मेरा एक रेजिस्टेंस एरिया हो गया और ये एक फोर्थ रेजिस्टेंस एरिया हो गया। ये पूरा मेरा जोन बना आज के trading, trading सेशन के लिए। अब देखिए कुछ एक चीज़ें हैं, जैसे कि इसी को आगे की तरफ हम देखें तो आपको लगेगा कि जो एक कैंडल, जैसे कि अगर हम इस वाली कैंडल को मार्क करें, कल की कैंडल को छोड़ करके बाकी सभी कैंडल्स ने देखिए क्या क्या है, अप साइड की तरफ ओपनिंग दी है। अब इसको देखते हैं, डाउन साइड की तरफ जिसने ओपनिंग दी उसने क्लोजिंग भी नीचे ही दे दी है। वापस चलते सीधे अपनी ट्रेड बुक पर। ट्रेड बुक पहले देख लेते हैं कितना क्या प्रॉफिट वगैरह, एंट्री पॉइंट्स वगैरह, इसके बाद में ट्रेड्स को Analyse करते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगता है तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, बिकॉज आपके लाइक से बहुत मोटिवेशन हमको मिलता है। सो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये लीजिए, यहाँ पर लॉगिन करने का एक नया सिस्टम आ गया है, इस पर ओ टी पी से लॉगिन होता है। सो एक सेकंड रुकिएगा, परफेक्ट। सो ट्रेड के अंदर हम लोग अपनी ट्रेड बुक के अंदर एंटर कर चुके हैं। यहाँ पर सबसे पहले पोजीशन बुक देखेंगे। पोजीशन बुक में आप देख सकते हो ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है fifteen thousand six hundred and thirty three rupees का प्रॉफिट है। एंड, uh, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। एक अच्छा सा और एक सेटिस्फाइंग प्रॉफिट हमारा आज के दिन का रहा, बिकॉज थ्री थाउजेंड के अराउंड के कुछ हमारा रिस्क था। हालांकि इतना बड़ा हमारा टारगेट नहीं था, टारगेट को हमने स्ट्रेच किया था। और एक बात ये भी बोल सकते हैं कि ट्रेड लगा देने के बाद में हम बाहर चले गए थे, फिर हमने देखा नहीं। ऑर्डर बुक में जब आप देखोगे तो देखिए यहाँ पर जो हमारी एग्जिट हुई है मार्केट प्राइस पर निकले हैं, मतलब ब्रोकर ने हमें बाहर निकाला है। सबसे पहला जो हमने ऑर्डर देखिए, इस सर्कल यहाँ पर बना देते हैं। सो ये वाला ऑर्डर देखिए, यहाँ पर फंड हमारे रिजेक्ट हो गया था बिकॉज पाँच सौ चालीस क्वान्टिटी हमने <laughs> कैश इन कैरी में उठा ली, तो छः साढ़े छः लाख रुपए की थी, उतना बैलेंस ही नहीं इसके अंदर। सो वापस से दूसरा ऑर्डर हमने लगाया इसके अंदर, एम आई एस ऑर्डर, तब जाकर के सारी क्वांटिटीज हमारी एग्जीक्यूट हुई। हालांकि ये अच्छा था कि जितने पर हमें प्राइस चाहिए था उतने पर ही मिला। बारह वन टू, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। जो एंट्री हमको मिली है one two eight four point four zero पर अपनी एंट्री, Stop-Loss पाँच रुपये कुछ पैसे का Stop-Loss आया था। Stop-Loss हमारा था one two seven eight point eight five का Stop-Loss था। एंड टारगेट तो वो हमने कुछ लगाया नहीं, वो ऑटोमेटिक ब्रोकर ने निकाला, हम तभी निकले। सो पोजीशन बुक में वापस आ जाते हैं। सो, आज के दिन हम लोग बस यही देखने की कोशिश करेंगे कि जब भी हम लोग प्राइस को रीड करना चाहते हैं ना, तो कैसे वो एक इंपॉर्टेंट कैंडल, क्योंकि कई सारे कैंडल्स होते हैं वो तो रीडिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि कब किस तरह से हम रीड करें। तो आज जैसे हमने प्राइस को रीड किया, इसकी एक इंपॉर्टेंट कैंडल हम आपको बताएंगे कि कहाँ से आप शुरुआत कर सकते हो प्राइस को रीड करने की। तो काफ़ी कंसंट्रेट होकर के वीडियो देखिएगा एंड जो भी आपका फीडबैक होगा वो कॉमेंट सेक्शन में आप लिख दीजिएगा। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए जब हम प्राइस को पढ़ने की कोशिश करते हैं, सबसे पहले काम करते हैं जितनी मार्किंग इन सबको हम हटा देते हैं। और अभी ये जो वीडियो हम अपना रिकॉर्ड कर रहे हैं, यहाँ पर देखिए टाइम सात बजकर चार मिनट हो रहा है, मतलब शाम के टाइम ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है अपना पूरा। सो, आपका ट्रेड बुक में बीपीसीएल हैवेल्स, ओके। अब देखिए यहाँ पर जैसे अभी हम बात बोल रहे थे कि इंपॉर्टेंट कैंडल, जैसे इतनी सारी कैंडल्स हैं, इसमें से अब हम अगर रीडिंग स्टार्ट करना चाहते हैं तो कहाँ से करें? तरीके काफ़ी सारे होते हैं। उसी में से एक चीज़ ये है कि जब आपको एक इंपॉर्टेंट कैंडल फाइंड करनी हो ना, तो ये कुछ अर्निंग्स होती हैं। मेनली आप मान सकते हो कि हैवेल्स का रिजल्ट इस दिन निकला था। अब अगर रिजल्ट हमारे निकला, फ़र्क नहीं पड़ता कब का है ये, ये लास्ट क्वार्टरली का ही रिजल्ट है, बट अब अगर इस दिन रिजल्ट निकला तो कुछ ना कुछ तो ये स्पेसिफिक अपनी एक कंडीशंस बना करके रखता है ये दिन आज के लिए, क्योंकि रिजल्ट्स आए हैं इसके बाद में ज़रूर या तो कुछ नेगेटिव हो सकते फिर पॉजिटिव हो सकता है। हालांकि ये जो रिजल्ट आया था कोई नेगेटिव रिजल्ट नहीं था, पॉजिटिव रिजल्ट ही था। अब देखिए क्या हुआ, यहाँ से क्या मिला हमको, फिर से देखिए ये इंपॉर्टेंट कैंडल है। अब अगर हमें प्राइस को रीड करना है तो हम लोग यहाँ से रीड करेंगे। अब इसके बाद में क्या कर रही है मार्केट, इस एक कैंडल के ऊपर देखिए इसने क्या किया है, ब्रेकआउट कर देने के बाद प्राइस सीधे मेरा अपसाइड की तरफ चला गया। इससे क्या हुआ कि एक कैंडल हमें ऐसी मिल गई जहां से हम आगे की कैंडल्स को कनेक्ट कर सकते हैं, है ना। हमने इसको नहीं ले लिया, हमने इस वाली कैंडल को लिया, हमने इस वाली कैंडल को नहीं ले लिया, हमने इस वाली कैंडल को लिया, क्योंकि ये एक हाई प्रोबेबिलिटी की कैंडल है कि अगर हम रीडिंग करना चाहते हैं तो एक कम से कम अंदर से कॉन्फिडेंस होगा कि इस कैंडल को हमने क्यों लिया, क्योंकि इस दिन रिजल्ट निकला था इसका। अब आप रीड करो, देखिए आगे मार्केट ने क्या किया है, support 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 support, है ना। इतनी चीज़ समझ में आई कि ये इंपॉर्टेंट कैंडल है और जब से प्राइस ने इस कैंडल के हाई को ब्रेक किया तब से प्राइस हमारा ऊपर ही है। मतलब कि हम क्या मान सकते हैं कि प्राइस हमारा स्ट्रांग है, है ना। अगर हम इसके अंदर देखना चाहें, अगर हमें बाइंग करनी है, क्योंकि प्राइस तो हमारा सपोर्ट पर है, बाइंग की अगर अपॉर्चुनिटी मिल रही है हमको अगर इस लेवल से तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि प्राइस तो ओवरऑल हमारा स्ट्रॉन्ग ही है। अब अगर इसको नीचे की दिशा में गिरना और बड़ा मोमेंटम दिखाना तो उसको क्या करना होगा ना, हमारे इस वाले लेवल के नीचे प्राइस गिरे, यहाँ से इस तरह से करके गिर जाएगा। लेकिन ये क्या कर रहा है, कितनी ही बार इसने प्राइस ने डाउन साइड के मोमेंटम्स दिखाने की कोशिश की, बट प्राइस हमारा अगेन सस्टेन हो गया और फिर से ऊपर की तरफ चला गया। यहाँ से देखिए अप साइड की तरफ चला गया। फिर कल इसने डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया था, बट फिर से ऊपर की दिशा में ही जाकर के इसने क्लोजिंग कर दी। इसे एक कैंडल के अकॉर्डिंग ये प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है। व्यू क्लियर है। अब आगे आते हैं, देखिए प्राइस ने क्या किया है। अब ये सेकंड स्टेप होगा प्राइस को रीड करने का। फर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया कि प्राइस की इस एक कैंडल को मार्क कर लिया और फर्स्ट रीडिंग अपनी कंप्लीट कर ली। अब इसके बाद में क्या हो रहा है, हाई लो, अगेन ये एक हाई, प्राइस ने एक लो लगाया, एक हाई और अगेन ये वाला एक लो लगा दिया। ये जो एक कैंडल होगी ना, ये इंपॉर्टेंट कैंडल है हमारी। अब हम इस कैंडल के स्विंग को क्यों मार्क करेंगे, क्योंकि पूरे मंथ की सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल है हमारी, प्राइस एक्शंस के अकॉर्डिंग भी, और प्लस क्योंकि इसने हमारे स्विंग को ब्रेक किया है नीचे की दिशा में और क्लोजिंग कर दी है। अब इसकी इंपॉर्टेंस हमारी और बढ़ेगी जब हम आगे की तरफ देखेंगे कि क्या हो रहा है। क्लियर है ना। अभी एक हमने वो वाली कैंडल देखी जिस दिन रिजल्ट निकला था, अभी एक कैंडल हमने वो वाली देखी जिस दिन रिजल्ट निकला था, और अब ये वाली कैंडल। आप इसके जस्ट लो को मार्क कर लो, यहाँ अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, जैसे ये ब्लैक वाली मेरी कैंडल है, इसके नीचे देखिए प्राइस हमारा नहीं निकल रहा है। यहाँ से देखिए इसने क्या किया है, एक गैप डाउन ओपनिंग दी और प्राइस सीधे हमारा चला गया कहाँ पर, हमारी one two seven six point seven zero के लेवल पर। ट्वेंटी जुलाई की कैंडल याद है, रिजल्ट वाली जो कैंडल हम लोगों ने मार्क कर रखी है, तो प्राइस अपने एग्जैक्ट इस हैवी सपोर्ट के पास आया और इसने VOLUME इंक्रीज कर दी। देखिए VOLUME का इसने ब्रेकआउट कर दिया है ना। अब अगर प्राइस ने VOLUME का ब्रेकआउट किया है और इसको नीचे की दिशा में जाना तो क्या करना होगा ना, अपने इस कैंडल का ये लो ब्रेक कर दे और इसके नीचे जब प्राइस अपने स्विंग्स ब्रेकडाउन करता चला जाएगा तो यानी कि जब तक वो ब्रेकडाउन करेगा तब तक प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ ही रहेगा। अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है तो, बट इसने किया क्या है कि VOLUME इंक्रीज कर दिया, प्राइस बिल्कुल अपने सपोर्ट एरियाज पर आ गया और सपोर्ट पर आ जाने के बाद में प्राइस ने क्या किया है, आज की जो इसकी ओपनिंग है ये वापस इसने एक गैप अप ओपनिंग दे दी है ना। जब आप इसको देखोगे तो इसने थोड़ा सा जंप मार करके ओपनिंग दी और वापस से प्राइस हमारी सिक्सटीन्थ की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा। समझ पा रहे हैं, मतलब प्राइस वापस हमारी उसी रेंज के अंदर आ गया जिस रेंज में प्राइस ने पिछले पाँच दिन तक लगातार एक सिचुएशन बना करके रखी थी साइडवे मोमेंटम की। बाद में प्राइस ने इसका सपोर्ट ब्रेक किया और फिर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया है ना। अब जब आप इसको लोअर टाइम फ्रेम पर देखोगे, बिकॉज ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई, अब सीधे चलते हैं हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर ऐसा क्या है, देखिए एक तो ये चीज़ हमें मालूम है कि प्राइस का अपना ये एक सपोर्ट एरिया है और कल इसने क्या किया था, यहाँ पर एक कंसोलिडेशन का अपना एरिया बना दिया था। मतलब कि हमारे पास हमारा ये पूरा का पूरा एक स्विंग जोन बन गया। शॉर्ट सेलिंग हम कब तक नहीं करेंगे जब तक one two seven six point seven zero के नीचे प्राइस नहीं निकल जाएगा। क्लियर है। अब देखिए इसके अंदर अब जब हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना तो सिंपल सी हमने इसके अंदर ट्रिक अप्लाई की थी। 915 का जस्ट आप लो मार्क कर लो और इसके बाद में बस हमें ये देखना है कि एक ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ कर दी। जैसे ही प्राइस ने हमारे इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया नीचे की तरफ, सॉरी अप साइड की तरफ, यहाँ पर ये वो एरिया था जहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। जैसे ही प्राइस ग्यारह बजकर तीस मिनट की कैंडल के हाई पर निकला, इसके अंदर हमने अप साइड की अपनी एक एंट्री ले ली और जो Stop-Loss था हमारा जस्ट हमने स्विंग पर अपना यहाँ पर Stop-Loss लगा दिया। तो ओवरऑल देख पा रहे हैं ना, लोअर टाइम फ्रेम पर इतनी चीज़ें ऑलरेडी हमने बता दी हैं कि आप उसको यहाँ से कोरिलेट कर लोगे किसी ना किसी तरह से। बट डे टाइम फ्रेम पर जिस तरह से वो इंपॉर्टेंट कैंडल में फाइंड करना आपको बताया, जब आप उस तरह से रीडिंग करोगे तो आपको एक पॉइंट पकड़ में आ जाएगा कि अच्छा यहाँ से हमें रीडिंग करनी है। बाकी सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर हमने ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई हमने अपनी एंट्री ले ली, यहाँ पर हमने अपनी एंट्री के कंफर्मेशन लिए तब जाकर के हमने अपनी एंट्री ली। स्विंग पर अपने Stop-Loss लगाए और टारगेट हमारा सिंपल था कि ये वाला जो एक ये कैंडल थी यहाँ तक प्राइस का मोमेंटम आज के दिन होना चाहिए इस वाले एरिया तक। बट हुआ क्या ना कि प्राइस इसके पास तक तो गया, यहाँ तक तो गया, लेकिन टच नहीं किया और प्राइस सीधे नीचे की तरफ गिर गया। तो पूरे दिन हमने होल्ड किया था इसको आज के दिन पूरा जितना भी प्राइस का था सारा का सारा हमने होल्ड किया, बाद में स्ट्रेच कर दिया कि जितना भी टारगेट था हमारा तेरह सौ तेरह रुपये कुछ के ऊपर हम <laughs> बाहर निकल गए थे। तेरह सौ तेरह रुपये यहाँ पर, तेरह सौ तेरह रुपये के आसपास में यहाँ से बाहर निकल गए।
तो ब्रोकर ने बाहर निकाल दिया। तो ओवरऑल अपना ये ट्रेडिंग सेटअप था आज का। हालांकि प्रॉफिट जो हमारा आज का है हमारे लिए एक सेटिस्फाइंग प्रॉफिट है, एक डिसेंट सा प्रॉफिट है, हम इतने में संतुष्ट हैं। ओके, सो थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। और जो भी चीज़ हमने आज बताई है आपको, इसको ध्यान रखिएगा। और कोई भी आप ट्रेड अपना ओपन कर लो, जैसे कि ये लीजिए, ये कौन सा है, सिप्ला है। सिप्ला को हम लोग देख लेते हैं डे टाइम फ्रेम पर। डे टाइम फ्रेम पर आप यहाँ पर देखिए इसके रिजल्ट्स कब निकले थे। ये मेरी रिजल्ट की कैंडल है। आप इसका काम करो ना, इसका हाई मार्क कर लो। देखो प्राइस में जब से रिजल्ट्स आए तब से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ ही मूव कर रहा है। तो जब जब प्राइस हमारा हमारे सपोर्ट एरिया पर आएगा, आपको यहाँ से अगर जंप मिलती, कंफर्मेशन मिलती, आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। अडानी पोर्ट है, इसका रिजल्ट कब निकला था, ये तो डिविडेंट मिला, ये रिजल्ट्स के डेट्स थे इसके, ये तो काफ़ी पुराना है, काफ़ी पीछे का है, तो इसको छोड़ दीजिए। फिर से देखिए इनके रिजल्ट्स आने वाले, अडानी के ऊपर नज़र बना के रखिएगा, इसके जब रिजल्ट्स निकलेंगे ना उस दिन ध्यान रखिएगा इसको। एक ये वाला देखिए एरिया, ये है ना, इस तरह से जब आप मार्किंग करने लग जाओगे प्राइस की धीरे धीरे, तो आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर ऐसे कंफर्मेशंस मिलेंगे ट्रेड करने के, जिससे कि आप ट्रेड में और कॉन्फिडेंस के साथ फिलअप कर पाओगे, उसको ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाओगे। यहाँ पर हमने क्या किया, सिंपली वो वाली कैंडल मार्क कर ली जिस दिन प्राइस ने रिजल्ट अपने अनाउंस किए थे। फिर देखिए कुछ भी नहीं करते हुए आपके पास यहाँ पर लेवल्स निकल आए हैं। अब इन लेवल्स के पास में आपको अपनी रीडिंग भी चाहिए, ऐसा नहीं कि जस्ट आपने लेवल्स मार्क कर लिया और ट्रेड एग्जीक्यूट कर दोगे। लेवल्स निकल आए, अब यहाँ पर आप अपनी प्राइस की रीडिंग्स करोगे, Stocks को Analyse करोगे, उसके बाद में जो आपके एंट्री के कंफर्मेशन हैं, जो अपना money managment है, जो रिस्क मैनेजमेंट है, वो यहाँ पर लगाओगे, तब कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ओके, सो आई होप कि इतनी जो जानकारी हमने दी है ये काफ़ी हेल्प करेगी आपको। बहुत कम शब्दों में हम कोशिश यही करते हैं, कम शब्दों में अच्छी से अच्छी चीज़ हम आपको बताएं। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। तब तक के लिए happy trading and we will meet again.